Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ शुगर इंडस्ट्री से एक बहुत ही बेहतरीन स्टॉक, जिसके बारे में आज हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, जानेंगे कि कंपनी किन किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, कंपनी के क्या आगे Future plans हैं और Future plans को देखते हुए कंपनी का शेयर का क्या Target हो सकता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल से रिलेटेड रहा करेगी आपको आसानी से मिल जाया करेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नाम है Dalmia Bharat Sugar लिमिटेड। तो कंपनी का नाम है Dalmia Bharat, बेहतरीन कंपनी। कंपनी के बारे में थोड़ा जानते हैं। Dalmia Bharat Sugar and Industry Limited has been one of the fastest growing success story in the Indian sugar industry. The company's forays into the sugar business was made in the mid-90s and the first unit of 2,500 ton capacity was set up at Ramgarh, a village of in the Sitapur district of Uttar Pradesh in 1994. तो उत्तर प्रदेश में इन्होंने फर्स्ट एक यूनिट लगाई थी 2500 टन की, जो कैपेसिटी की एक यूनिट इन्होंने लगाई थी। आफ्टर that फिर कंपनी ने धीरे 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 रामगढ़ की यूनिट में ही और एक्सपेंशन किया। उसके बाद में और उन्होंने कम करीब करीब 35,500 टन की जो क्रशिंग कैपेसिटी है वो कंपनी ने अब बना ली। Leading sugar producer in the country, it is now a fully integrated player with 120 megawatt of co-generation capacity and a distillery of 255 kilo per day, along with incineration boilers. It also has facil facilities for processing of raw sugar. तो इनके पास में खुद का 120 मेगावाट का को जनरेशन की कैपेसिटी भी है, जिससे ये पावर जनरेट कर रहे हैं। बेहतरीन कंपनी, अच्छी परफॉर्मेंस कंपनी की आप देख सकते हैं। इनका जो विजन है to be amongst the top two player in the Indian sugar industry based on EBITDA. Company बहुत ही बेहतरीन कर रही है इन शुगर सेक्टर में। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा जानते हैं कि कंपनी के क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं। One nineteen nineteen four, nineteen ninety four में कंपनी स्टार्ट हुई थी। उससे आप देख सकते हैं कंपनी ने धीरे धीरे किस तरीके से अपनी प्रेजेंस को बढ़ाया है, अपने कंपनी ने एक्सपेंशन किया है। कंपनी के जो कस्टमर्स हैं आप देखें Britannia, Bharti Walmart, Dabur, Jubilant life science, आप देखें ये कंपनी के क्लाइंट्स हैं। United Breweries, PepsiCo.
India Glycols, ये सारे के सारे ये क्लाइंट्स हैं कंपनी के, नामी गिरामी कंपनी के क्लाइंट्स हैं, जो नामी गिरामी क्लाइंट्स जो हैं कंपनी के, बेहतरीन क्लाइंट्स, बेहतरीन परफेक्शन। कंपनी का मैनेजमेंट बहुत ही सॉलिड मैनेजमेंट है। मिस्टर जय हरि डालमिया एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, vice chairman managing director Dalmia Bharat group के। मैनेजमेंट बहुत ही सॉलिड है कंपनी का। हम जानते हैं कौन कौन से प्रोडक्ट्स कंपनी बना रही है। तो सबसे फर्स्ट जो इनका प्रोडक्ट है वो है शुगर। शुगर सेक्टर में इनके पास में पैंतीस हजार पाँच सौ टन की कैपेसिटी है पर डे की, बेहतरीन। एंड साथ के साथ डालमिया संजीवनी हैंड सैनिटाइजर भी बना रही है कोविड नाइन्टीन में, जिसका बहुत यूज हो रहा है। Dalmia Bharat का Sanjeevani hand sanitizer is manufacturing alcohol based hand sanitizer as per the WHO recommended formulation, जिसमें उन्होंने बताया है क्या क्या इंग्रेडिएंट्स उसमें है, alcohol, glycerol, hydrogen peroxide, distilled water. It is manufactured by distillery unit Sitapur, Shahjahanpur, Kolhapur, सब जगह पे ये इनका मैन्युफैक्चर हो रहा है डालमिया संजीवनी हैंड सैनिटाइजर, जिसकी मार्केट में बहुत डिमांड है। साथ के साथ कंपनी पावर बिजनेस में भी है, कंपनी पावर भी जनरेट कर रही है, इससे भी कंपनी को फायदा हो रहा है क्योंकि ये अपनी कंपनी को चलाने के लिए पावर खुद ही जनरेट कर रहे हैं। कंपनी का सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग बिजनेस जो है इस समय इथेनॉल, थाइल एसीटेट, ये कंपनी का बहुत ही बेहतरीन काम कर रहा है ये बिजनेस। इसके बारे में हम आपके आगे बताएंगे कि किस तरीके से ये आगे काम कर रहा है इनके लिए बेहतरीन। ऑर्गेनिक मैन्योर भी कंपनी बना रही है, जिसकी इनके पास 20,000 मैट्रिक टन की कैपेसिटी है पर एनम की। तो बेहतरीन परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको की हाईलाइट्स कंपनी की दिखाता हूँ। हाईएस्ट एवर रेवेन्यू 2021 में इन्होंने जनरेट किया है। 2020 से 2021 में आप देख सकते हैं 1080 करोड़ से सीधे 1629 करोड़। इबिटदा भी कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आया है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखेंगे तो लगभग डबल का प्रॉफिट है इनका। आप देखें यहाँ पे 105 करोड़ से सीधे 181 करोड़ हो गया है हाफ ईयर में। Highest ever sugar sales during the half year 3.85 litre metric ton. And आप देखेंगे यहाँ पे highest ever sugar export during the half year at, बेहतरीन परफॉर्मेंस कंपनी की तरफ से आती हुई दिखी है। तो मैं आपको ले चलता हूं इनके इथेनॉल वाले बिजनेस पे। इथेनॉल का बिजनेस इनका किस तरीके से काम कर रहा है और बेहतरीन परफॉर्मेंस। आप शुगर की तरफ से देखेंगे सेल्स वॉल्यूम इनके बढ़े हैं, इबिटदा थोड़ा सा घटा है, लेकिन सेल्स वॉल्यूम में काफी अच्छा खासा इनको जंप देखने को मिला है शुगर सेक्टर से। आप देख सकते हैं यहाँ पे इबिटा एंड सेल्स वॉल्यूम दोनों ही अच्छे सिग्निफिकेंट बढ़े हैं। एंड डिस्टिलरी का आप देखेंगे बिजनेस, क्योंकि डिस्टिलरी से ये अपना इस समय हैंड सैनिटाइजर बना रहे हैं इस बिजनेस से, तो इसमें इनको अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिला है। बेहतरीन परफॉर्मेंस डिस्टिलरी के बिजनेस से कंपनी को। Recoveries were higher on account of diversion of sugar into ethanol. तो शुगर से इथेनॉल जो बन रही है उससे कंपनी को काफी अच्छा फायदा हो रहा है। पावर से इनको इतना ज्यादा अच्छा फायदा नहीं हो रहा है, लेकिन इथेनॉल के बिजनेस से इनको काफी अच्छा फायदा हो रहा है। Production and export have fallen in UP as there were no operations during the off season on account of lower tariffs in UP. आप देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूं इंडस्ट्री की जो न्यूज है। Sugar inventory in level, India sugar inventory as on 30 September 20 stood at 10 metric ton as against 14.5, तो बढ़ी है 30 September 2019 due to power production and higher export during the season. However, for the upcoming year, sugar inventory is expected to increase marginally. आप देख सकते हैं किस तरीके से इंक्रीज होगी आगे, आराम से बेहतरीन परफॉर्मेंस आएगी। जिस तरीके से इथेनॉल के Price इंक्रीज हो रहे हैं और ये कंपनी जो इथेनॉल बना रही है, आप देख सकते हैं C ethanol, B ethanol, juice ethanol, सबके Price इंक्रीज हो रहे हैं धीरे धीरे। तो आगे आने वाले टाइम में आपको इसी तरीके से अगर इथेनॉल के Price अगर इंक्रीज होते रहे तो कंपनी को इथेनॉल के बिजनेस से बहुत ही आगे अच्छा वाला फायदा होगा। Ethanol prices are linked in to price of sugar cane and sugar. To deal with sugar surplus every year, government has a clear plan to gradually increase diversion of sugar into ethanol instead, instead of sugar export, as export cannot be subsidized anymore after December 2023 due to WTO regulation. Subsidized loan scheme for ethanol introduced. Subsidized loan scheme भी है जिनसे कंपनी को फायदा होता हुआ दिखेगा। कंपनी ने अभी एक लेटेस्ट प्रोडक्ट भी अभी मार्केट में लेके आए हैं। This is to inform you that Dalmia company is launching sulphur free white crystal sugar and natural brown sugar under the consumer brand Dalmia Utsav. तो इनका एक ब्रांड है डालमिया उत्सव, तो उसमें ये अपने ये दो प्रोडक्ट इन्होंने लॉन्च किए हैं, sulphur free white, white crystal and natural brown sugar, ये इन्होंने लॉन्च किए हैं जो कंपनी मार्च 16 2021। तो कंपनी के अभी ये न्यू प्रोडक्ट लॉन्च हुए हैं। कौन सी कैटेगरी है? बिजनेस टू कंज्यूमर। इस वाली कैटेगरी को भी ये धीरे धीरे मार्केट में बढ़ा रहे हैं। कंपनी बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। फाइनेंशियली अगर आप देखेंगे तो कंपनी की अच्छी परफॉर्मेंस है। अदर अपडेट्स, कुछ अपडेट्स कंपनी ने दी हैं इसमें।
Started crushing operation in the first week of November for sugar season 2021 in all the units. तो 2021 में नवंबर से ये इनका शुगर क्रशिंग का जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट हो गया है। And board of directors approved capex plan 412 crore for brown field expansion and strategic diversion of sugar into ethanol. ये सबसे बेहतरीन है कंपनी का जो आउटलुक है। ये अपना आगे 412 करोड़ का एक केपेक्स करने जा रहे हैं, जिसमें ब्राउन फील्ड एक्सपेंशन करेंगे ये, जिसमें इनका प्लान है शुगर से इथेनॉल बनाने का। तो ये कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा आगे रेवेन्यू जनरेट करता हुआ दिखेगा, बेहतरीन परफॉर्मेंस कंपनी की तरफ से आती हुई दिखेगी। तो फ्रेंड्स इसको ध्यान में रखते हुए हम कंपनी के शेयर को आसानी से आप ले सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी के शेयर में परफॉर्मेंस आगे अच्छी देखने को मिलेगी, तो आप Dalmia Bharat का लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में ये शेयर रख सकते हैं। एक बार आप देखें, अभी लेटेस्ट न्यूज आई है शुगर सेक्टर पे, sugar sector in sweet spot on government policies. तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं उससे शुगर सेक्टर को बहुत ही अच्छा फायदा देखने को मिल रहा है। स्टॉक आप देख सकते हैं डबल डिजिट स्टॉक राइज हो चुके हैं 2021 में। JM Financial believes India can be more an opportunistic exporter depend on the domestic demand supply scenario and global sugar prices. Sugar manufacturer appear to be in a sweet spot and the stocks from this sector look poised for gains thanks to government policy on the ethanol blending program. तो इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम के थ्रू कंपनीज को भी फायदा हो रहा है, फार्मर्स को भी फायदा हो रहा है, क्योंकि फार्मर्स के लिए कोई भी एरियर इसमें नहीं रहेगा, इनको डायरेक्ट पूरा का पूरा पैसा मिलेगा। Dalmia Bharat जिसमें आप देख सकते हैं 56% का इसने रिटर्न दे दिया है 2021 में अभी तक, और ज्यादा अभी कंपनी और बढ़ चुकी है, 60-65 तक का रिटर्न कंपनी ने दे लिया है। We believe India's sugar sector has drifted away from cyclicality in terms of sugar prices as well as from partial deregulation. तो कंपनी जिस तरीके से बोल रही है, ब्रोकरेज फर्म जिस तरीके से बोल रही है, आगे आने वाले टाइम में कंपनीज को काफी फायदा होगा जो शुगर सेक्टर में है, उनमें से एक Dalmia Bharat भी है। JM Financial believes India can be more an opportunistic exporter depending on the domestic demand supply scenario and global sugar prices. अभी एक और लेटेस्ट न्यूज आई है, India's sugar mills to manufacture medical oxygen. एक वर्चुअल मीटिंग हुई है क्योंकि मार्केट में मैन्युफैक्चरिंग ऑक्सीजन की बहुत डिमांड है, मार्केट में ऑक्सीजन चाहिए ड्यू टू कोरोना। तो इसमें एक वर्चुअल मीटिंग हुई है जिसमें शरद पवार ने बोला है, it was decided that mills would start manufacturing both large and small cylinder of oxygen for medical uses. तो आने वाले टाइम में Dalmia Bharat भी ऐसा कुछ करते हुए दिखेगी, जिससे कि कंपनी के रेवेन्यू में और अच्छा खासा इजाफा आपको देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा technical analysis करेंगे इनके चार्ट पे। एक बार चार्ट आप देखें, मैक्सिमम चार्ट मैं आपके सामने रख देता हूं इस कंपनी का। आप देखें फ्रेंड्स, मैक्सिमम चार्ट पे कंपनी ने अपना बिल्कुल लाइफ टाइम हाई पे कंपनी का शेयर खड़ा है और कंपनी ने अपना लाइफ टाइम हाई लगाया है टू थर्टी सेवन रुपीज का। एफडी से ज्यादा शेयर ने रिटर्न कमा के दिया है, डिविडेंड रिटर्न भी कंपनी अच्छा खासा देती है। Dalmia Bharat आप देखेंगे पॉइंट एट फाइव का डिविडेंड रिटर्न है कंपनी का। एंड आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट बोल रहे हैं शेयर को बाई करने के लिए। अपने सेक्टर पी से थोड़ा सा ही पी रेशो इनका ऊपर चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डरने की बात नहीं है। कंपनी में आप सिप के थ्रू भी पैसा लगा सकते हैं। शुगर सेक्टर आने वाले टाइम में, आने वाले चार से पांच साल के अंदर जिस तरीके से गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं उससे शुगर सेक्टर अपनी जो भी इनके जो लॉस थे उनसे उभरता हुआ नजर आएगा और बेहतरीन परफॉर्मेंस देता हुआ नजर आएगा ये सेक्टर। और ये स्टॉक भी बहुत जबरदस्त स्टॉक है Dalmia Bharat. एक बार मैं आपको इनका एक बार दिखा देता हूँ वैल्यूएशन, टेक्निकली एनालिसिस हम करते हैं। एक बार मैं आपको चार्ट कंपनी का दिखा देता हूँ। कंपनी का आप चार्ट एक बार देखेंगे, एवरी इंडिकेटर पे आप देख सकते हैं MACD, RSI, Bollinger Bands, moving averages, आपको एवरी इंडिकेटर पे वीकली एंड मंथली लेवल पे आपको चार्ट बुलिश नजर आएगा। बुलिशनेस में है चार्ट, अच्छी खाली बुलिशनेस है कंपनी के चार्ट पे। एक बार देखते हैं शेयर की फेस वैल्यू टेन है एंड ईपीएस आप देखेंगे तो थर्टी फाइव की ईपीएस शेयर जनरेट कर रहा है, जो कि अच्छी खासी ईपीएस है। And book value per share one eighty eight की बुक वैल्यू है। आप देखें शेयर का चार्ट कितनी गजब का चार्ट इसने यहाँ से वन फिफ्टी फोर से शेयर का जो है Price टू थर्टी फाइव हो गया जस्ट टेन टू फिफ्टीन डेज के अंदर। तो शेयर अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहा है। फ्रेंड्स शेयर को लिया जा सकता है, लॉन्ग टर्म के लिए आप अपने पोर्टफोलियो में इस शेयर को रख सकते हो। अच्छा खासा पैसा ये शेयर कमा के आपको आने वाले टाइम में दे सकता है। आप देख सकेंगे रेगुलर डिविडेंड देती है कंपनी एंड बोनस भी एक बार देख लेते हैं तो कंपनी ने बोनस भी दिए हैं। आगे आने वाले टाइम में ये कंपनी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई दिखेगी तो आपको बोनस भी देती हुई दिखेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे सस्टेनेबल प्रॉफिट कंपनी जनरेट कर रही है, नेगेटिव नहीं जा रहा है इनका profit, sustainable net profit generate करती हुई दिख रही है कंपनी। एंड कंपनी की जो आरओई है आप देखेंगे शेयर की आरओई थर्टीन की आरओई जनरेट कर रही है, कर रहा है ये शेयर। आगे आने वाले टाइम में आपको ये आरओई बहुत ऊपर तक जाती हुई दिखेगी। कंपनी पे डेप्ट है, लेकिन डेप्ट को भी ये धीरे धीरे कंप्लीट खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो एक्सपेंशन का जो जो प्लान है, इनका जो केपेक्स का जो प्लान है, इससे कंपनी के रेवेन्यू में अच्छा खासा इजाफा आपको आगे वाले टाइम में देखने को मिलेगा। शेयर अभी दो सौ तैंतीस रुपए का चल रहा है। आप अगर लॉन्ग टर्म में इस शेयर को रखेंगे तो आपको 50 परसेंट का एवरी ईयर रिटर्न इस शेयर से मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। एंड आने वाले टाइम में ये शेयर आने वाले एक से डेढ़ क्वार्टर के अंदर आपको ये शेयर यहाँ से तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपए के भी Price दिखा सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल से रिलेटेड रहा करिए आपको आसानी से मिल जाया करेगी। Thank you.